नमस्कार विद्यर्थी मित्रों हुँ आर्दिक शेखडा श्रीमती शान्तावेन हरीभाई गजेरा प्रात्मिक शाड़ा अम्रलिवती ओनलाइन एजुकेशन मा आप सहुन आर्दिक स्वाध बच्छे विद्यर्थी मित्रों आजे आपने धोरण आठ प्रक्रण बे विशेवाद करीशुँ के जेनु नाम से सुक्ष्म जीवों मित्रों अने शत्रों तो तमे तमरी आसपास वनस्पतिवों प्राणिवों सहित अनेक सजिवों ने जोयाशे परन्तु केटलाख सजिव एवा पन जेने आपने नरी आँखोडे जोय शेपता नथी तेने सुक्ष्म जीवों कहे जे माइक्रोब्स कहे जे उद्यारन तरीके तमे जोयू शे क्या चोमा समा भेजी युक्तव ब्रेड सडवा लागे जे तथा तेनी सपाटी पर सफेद राखोडी धब्बा पड़ी जाई जे अने आवा धब्बाने बिलोरी काचनी मदत्ती जोओ तो तमे सुक्ष्म काली गोडाका रचनावो जोशो शूँ तमे चाणों शो कि आ रचनावो शूँ छे आ क्या थी आवे चे तो चालो अगल आपने आपरक्रणी अंदर आभू चाणी तो विद्यार्थी मित्रों सव प्रथम आपने सुक्ष्म जीवो विशे वात करी शूँ शुक्ष्म जीवो ने अंग्रजी मां माइक्रो ओर्केनिजम्स कहे शे तो प्रवरूत्ती बे पुइट एक द्वारा आपने सुक्ष्म जीवो विशे माही ती मेल विए तो प्रवरूत्ती बे मां शूंक्तर वान एक टीपो स्लाइड पर लेवानू अने तेने माईक्रोस्कोप नी मदथी अवलोकन करवानू कि आपने इपाणी ना टीपा मथी शुँ देखाईजे आभी प्रवरुती करशु त्यार पशी प्रवरुती बिजी करशु प्रवरुती बेनी अंदर तड़ाव माथी आपने प चलन करता जोवा मल शे चालो जानी आपने कि आपने शुँ जोवा मले शे आ उलोकन पर थी आपने ख्याल आउशे कि माटी तेमा जे पाणी ना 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 सुक्षमा जीवो रहेला शे माटी के पाणी नी अंदर शु रहेलू शे ना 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 सुक्षमा जीवो रहेला आपने नरी आखे जोई शकता न थी अने एमाना केटला जेवा के ब्रेड उपर उगवा वाली फूग ने बिलोरी काच नी मदद थी जोई शकाई छे जरे अन्यने माई प्रोस्कोप नी मदद वगर जोई शकता न थी तो आज कारण छे के तेमने आपने सुक्ष्म जिवो कह ये चिए सुकाम सुक्ष्म जिवो कहुँआ झारण के अमूक जिवो ने आपने नरी आखे जोई शकता न थी अमूक ने बिलोरी काच नी मदध थी जोई शकाई अथवा तो आमूक ने जोवा माटे सुक्ष्म एटले के माइक्रोस्कोप नी मदध नी जरूर पड़े छे खूग, प्रजिव, अने केटलाई लेल आमाथी केटलाग सामान्य सुक्ष्म जीवो तमने आकरूतीनी अंदर दर्शावेला जे तो विद्यार्थी मित्रो तमें बेक्टरिया नी आया फोटो तमें जोई शको जो सामान्य रिते कैंक आवा बेक्टरिया देखाई जे त्यार पछी आपने लील नी वाद करिये तो आ लील जे आया तमने जे फोटा देखाई जे ये बनने लील जे त्यार पछी बिजा केटलाग प्रजीव नी वाद करिये तो आया अमीबा अने पेरा मिस्यम नी जे आपने फोटो आकुरूती देखाई जिया ए पेरा मिशियम औने अमिबा ए प्रजीव छे त्यार बाद आपने अईया फूग विशेवाद करता ता तो आ केटला फूग ना प्रकार से तमे आ आकुरूती नी अंदर बेक्टरिया लील प्रजीव औने फूग विशे माहिती मे अन्य सुक्ष्म जिवो करता भिन्न होई छे ते मात्र यजमान खोश्माज विपाजन पामें छे अर्थात एकले के बेक्टरिया वनस्पती अथ्वा प्राणी माज विपाजन पामें छे एकला विपाजन पामता न थी वाईरस नी आकुरूती पन आपनने दर्शाविली छे तमें बाजूनी स्क्रीन उपर जे फोटा जो जो इक केटलाक वाईरस ना फोटा जे तमें एने जोई शको जो केटलाक सामान्य रोग जेवा के शर्दी, इन्फ्लूेंजा अने उद्रज वगेरे वाईरस द्वारा थाईजे केटलाक विशेश रोग जेवा के पोलियोते मज अचबडा जेवा रोग पन वाईरस द्वारा थाईजे चाड़ा मेलेरिया जेवा रोगो प्रजीव थी थाई छे जर टाइफोड अने टूबर क्लियोलोसिस एकलेके टीबी बेक्टरिया द्वारा थाई जे तमें आमाथी केटलाक सुक्सम जिवो वीशे दोरण छ अने सात्मा अप्यास करी जुख्या जो तो चालव मीत्रो आपने जाणिये के सुक्सम जिवो क्या रहे जे सुक्सम जिवो एक कोशी होई शके जे जेमके बेक्टरिया केटलिक लील प्रजीवो अथ्वातो बहु कोशी ये सुक्सम जिवो जेवा के लील अने ठूब तो आपने बहु कोशी पन होई शके जे ते बर्फिली ठंडी थी गरमा पाणी ना जरात था रण थी लई अने दलदल यूपत भुमी जिवा प्रत्येक प्रेवर्मा टकी शके जे ते मनुष्य सहीत अन्य प्राणियोना शरीर मा पाण जुवा मले जे ते लाक सुक्सम जि पर आशरीत थाई जे जरे केटला स्वतंत्र पोत्तानी रिते जोवा मले जे अमीबा जेवा सुक्सम जिवा एकला रहता होई जे जरे फूक तेमा जे बेक्टरिया वसाहत माय प्रेके समुहुमा आपनने जोवा मले जे तो चालो मित्रो आपने हवे आगल सुक्सम जिवा अने आपना विशे माहीती मेलविये तो सुक्सम जिवा आपना शरीर मा महत्व पूर्ण भूमिका भजवे जे तेमा थी केटलाक आपना माट लाइब दाई होई जे तेथा केटलाक हानी कारक औने रोग कारक होई जे तो चालो आपने तेनो विस्तार्थी अभ्यास करिये कार्यों मा उप्योग मा लेवा मा आवे जे तेनो उप्योग दई ब्रेड तेमाज केक बनावा माटे करवा मा आवे जे प्राचिन काल्थी सुक्ष्मजिवनों उप्योग आलकोहोल बनावा माटे करवा मा आवी रहे जे परियावरानने स्वच्छ राखवा माटे तेनो उ अने उप्योगी पदार्थोमा करवामा आवे छे याद करो के बेक्टेरियान उप्योग आउश्यद बनावा तथा कुरूशीक शेत्रय नाइटरोजन स्थापना द्वारा चमीन नी फड़ द्रूपता वधरवा माटे फण करवामा आवे छे तो चालोवी ध्यर्थी मित्रो आपने दही औने ब्रेड बनावा माटे सुक्समजुनू उप्योग के विरिते करिया से तेनी महीती मेलवे तोरन सात्मा अभ्यास करो के दूदनू दहीमा रुपांतरन बेक्टेरिया द्वारा थाईजे आपने सात्मा दुर्णमा फणी त्य पहली पन केईशे के में मारी मम्मी ने हुपाला दुदमा थडुक दही भेड़ावता जोईचे जेना थी दही जामी जाईचे आने मने आच्यर यत्यू के आवू केम थाईचे तो चालो आपना पहली ने कईए के दही केवी रिते बनावा मावा जे तो दही माँ शुक्षमा जीवो रहीला होईचे जेमाथी लेक्टो बेसिलस नामना बेक्टरिया मुख्या शे दही नी अंदर कोण मुख्या शे लेक्टे लेक्टो बेसिलस नामना बेक्टरिया मुख्य भाग बजवेचे जे दूधने दहीमा परिवर्तित करे छे ते दूधमा दिपामी अने तेने दहीमा फेरवे छे बेक्टरिया चीज अथानू तेमाज अनेक खाज्य पदोर्थना उत्पादन मा सहाईता करे छे रवा इटली अने भटूरे वगेरेनू एक महत्वपूर्णा संघटक दहीं छे शूं तमे अनुमान लगवी शको छे के आवू शूं अथवा तो आवू केम छे तो चालो जाणी विद्यर्थी मित्रो प्रवरूत्ते 2.3 एक वासन मा अड़्धो किलो लोट अथवा तो मेंदोलियो तेमा थोडी खांड उमेरी अने गरम पाणी उमेरो तेमा एक चप्ती इस्ट पाउडर उमेरो अने सर्खी रिते भेलवी बनावो तमें 2 कल लाग पशी शूं जो शो शूं तमें कईया तैयार करेल कणक ने फुलेलो जोतो जोयो शे काईक आपने चित्रनी अंदर जोये शे ये बाजुना एवी जरीते आपनने मेंदो शेही वासन नी अंदर फुलेलो जोगा मळे शे क्याम आउथाई शेह तो के इस्ट जडब थी विभाजन पामे शेह अने स्वसंद दर्मियान कार्बन डायोकसाइड उत्पन्न करे शेह गेसना परकोटा बांधुला मेंदाना लोटनू कद वधारी देशे अने ब्रेड पेस्ट्रीज अने केक बनावा माटे बेकिंग उद्योग मां इस्ट नो कैंक आवीज रिते उप्योग आधार भूत बने छे तो विध्यार्थी मित्रो आजनो लेक्चर अपने आईया सुधी राखिये शेए आगल नू आवता लेक्चर मा आईया थीज शुरुआत करे शेए त्या सुधी दरेक विध्यार्थीओने वण्दे मात्राम जै हिन